दोस्तो आज की जो भाइकेंसी है वो NGO के तरब से निकाली गई है दोस्तो NGO का नाम बताने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको NGO के तरब से निकाली गई सारी भाइक वीडियो देखने को मिलेंगे दोस्तो सरकार के तरफ से रइस्टर्ड एंजियो सब्त संधु नवचेतन फाउंडेशन के तरफ से टोटल 15 अलग-अलग पोश्ट के लिए भाईकेंस से निकाले गई है दोस्तो जिसे आप अपने जिले, ब्लॉक और पंचायत में रहकर इस का नाम बताने पहले हम आपको ये बता दें कि आपको इसमें कार्ज क्या करने हैं दोस्तो आपके अपने वाड, ग्राम, पंचायत, परखंड और जीला अस्तर पर आपके छेतर में सिक्छा, स्वास्त वो स्वक्षता में सुधार लाने वो आपके समाज को ससक्त बनाने जैसे समाजिक छेतर में कार्ज को करने हैं और दोस्तो अगर आप और अधिक जानकारे प्राप्त करना चाहते हैं इस NGO के बारे में तो आप इसके ऑफिस्यल वेपसायर से इसके बारे में और अधिक जानकारे प्राप्त कर सकते हैं चलिए दोस्तो अब हम आपको ये बता दें कि कौन-कौन से पोस्ट के लिए भाइकन से निकाले गई है और कौन-कौन से लोग इसके लिए अपला कर सकते हैं दोस्तो इस NGO के तरफ से कुल 15 अलग-अलग पोस्ट के लिए भाइकन से निकाले गई है दोस्तो पहला जो post है वो है आपका चपरासी का और इस post के लिए जो qualification रखा गया है वो आपका तेंथ पास रखा गया है और इस post के लिए जो आपको sell ले दिया जाएगा वो आपको 5000 रुपया प्रतिमा sell ले दिया जाएगा और इसमें जो आपका selection होगा वो interview के अधार पे आपका selection किया जाएगा दोस्तो दूसरा जो post है वो है आपका स्वागति का और इस post के लिए जो qualification रखा गया है वो आपका 10 plus 2 रखा गया है और इस post के लिए जो आपको sell ले दिया जाएगा वो आपको 7700 रुपया प्रतिमा sell ले दिया जाएगा और इस post के लिए भी आपका selection एक interview के अधार पे किया जाएगा दोस्तो तीसरा जो post है वो है आपका लीपिक का और इस post के लिए जो qualification रखा गया है वो आपका 10 plus 2 रखा गया है और इस post के लिए जो आपको sell ले दिया जाएगा वो आपको 10,000 रुपया प्रतिमा sell ले दिया जाएगा और इस post के लिए भी आपका selection एक interview के अधार पे किया जाएगा दोस्तो चौथा जो post है वो है आपका परमुक लीपिक का और इस post के लिए जो qualification रखा गया है वो आपका graduation रखा गया है और इस post के लिए आपको 12,000 रुपया प्रतिमा sell ले दिया जाएगा दोस्तो इस post में आपका selection होगा वो interview और एक exam के अधार पे आपका selection किया जाएगा दोस्तो पांचमा जो post है वो है आपका 15,000 का और इस post के लिए जो qualification रखा गया है वो आपका 3 पास रखा गया है और इस post के लिए जो आपको sell ले दिया जाएगा वो आपको 6,500 रुपया प्रतिमा sell ले दिया जाएगा और इस post के लिए जो आपका selection होगा वो एक interview और exam के अधार पे आपका selection किया जाएगा दोस्तो चटा जो पोस्ट है वो है आपका जिला समनवयका और इस पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन लखा गया है वो आपका गर्जवेशन लखा गया है और इस पोस्ट के लिए आपको 18,000 रुप्या परतिमा सल्ली दिया जाएगा दोस्तो इस post में जो आपका selection होगा वो एक interview और exam के अधार पे आपका selection किया जाएगा दोस्तो शातमा जो post है वो है आपका सहायक जिला समनव्यक है और इस post के लिए जो qualification डखा गया है वो आपका graduation डखा गया है और इस post के लिए आपको 12,500 रुप्या परतिमाशली दिया जाएगा दोस्तो नौमा जो post है वो है असहायक परखंड परवंधक का और इस post के लिए जो qualification डखा गया है वो आपका 10 प्लस टू रखा गया है और इस post के लिए आपको 6000 रुप्या परतिमाशली दिया जाएगा दोस्तो दसमा जो post है वो है आपका पंचायत सिक्षिका का और इस post के लिए जो qualification डखा गया है वो आपका 3 पास रखा गया है और इस post के लिए आपको 3000 रुप्या परतिमाशली दिया जाएगा दोस्तो एगारमा जो post है वो है आपका ग्राम सिक्षिका का और इस post के लिए जो qualification डखा गया है वो आपका 3 पास रखा गया है और इस post के लिए आपको 1500 रुप्या परतिमाशली दिया जाएगा दोस्तो अगला जो post है वो है आपका वार्ड शिक्षिका का और इस post के लिए जो qualification डखा गया है वो आपका 3 पास रखा गया है और इस post के लिए आपको 1500 रुप्या परतिमाशली दिया जाएगा दोस्तो अगला जो post है वो है आपका परशिक्छक का और इस post के लिए जो qualification लखा गया है वो आपका graduation लखा गया है यानि कि अगर आप science से graduation किये हैं तो आप इस post के लिए apply कर सकते हैं पोस्त के लिए जो आपको salary दिया जाएगा वो आपको 14,000 रुपया परतिमा salary दिया जाएगा दोस्तो अगला जो post है वो है आप कर्याले परवंधक का और इस post के लिए जो qualification लखा गया है वो आपका graduation लखा गया है और इस post के लिए आपको 12,000 रुपया परतिमा salary दिया तो दोस्तो आप अपने हिसाब से इस post के लिए असाने से अपला कर सकते हैं दोस्तो इस post के बारे में और अधिक जानकारे प्राप्त करने के लिए आप इसके official website से इसके बारे में जानकारे प्राप्त कर सकते हैं या फिर आप इसके office में जाके इसके बारे में जानकारे प्रा आफिस के जरीए या फिर कोंटेक्ट नमर के जरीए इसके बारे में और अधिक जानकारे प्राप्त कर सकते हैं।